तो नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा अपने इस वीडियो में अमृता के कुछ फ़ायदे के बारे में। तो दोस्तों पहचानिएगा, देखिए कि इस दिव्य जड़ी बूटी को, इसका नाम है दोस्तों अमृता। इसको अमृता या गिलोय या गुर्च के नाम से पहचाना जाता है। तो दोस्तों इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसकी डंठल को देखिएगा, इस तरह होती है डंठल। दोस्तों ये अमृता, ये गिलोय चर्म रोग का नाशक है, ये बुखार को दूर करता है, ये कमजोरी को दूर करता है, ये धातु रोग और लिकोरिया को दूर करने के लिए रामबाण माना गया है। दोस्तों ये सिर के दर्द, उन्माद, पागलपन, हिस्टेरिया इत्यादि बीमारियों को दूर करता है। दोस्तों ये बीपी, हाई ब्लड प्रेशर या लो ब्लड प्रेशर में काम में लाया जाता है। दोस्तों इसके प्रयोग से डेंगू, चिकनगुनिया और मलेरिया, टाइफाइड जैसी बीमारियां नहीं होती। साथ ही साथ ये टीबी और अस्थमा तथा ये कैंसर में भी बहुत ज़्यादा गुणकारी माना गया है। दोस्तों इसके प्रयोग से रोग प्रतिरोधक क्षमता, जो शरीर में रोगों से लड़ने की शक्ति होती है, उसकी वृद्धि होती है, जिससे रोग से लड़ने की शक्ति शरीर में प्राप्त होती है। दोस्तों ये सेल्स को मरने से रोकती है और मरे हुए सेल्स को पुनः जीवित करती है, जिससे मनुष्य की लंबी आयु होती है। दोस्तों ये उत्तम रसायन की तरह काम करती है। आप इसको पहचानेंगे, ये अमृता गुरुच यानी कि गिलोय। अब दोस्तों इसके कुछ फ़ायदे के बारे में अगर बात करूं तो दोस्तों जिनको डेंगू का रोग है, जिन्हें जिसको डेंगू बुखार है या जिनको दोस्तों टाइफाइड, मलेरिया इत्यादि कोई बुखार है, तब आप ले लें। डेंगू के बुखार में अगर पपीता के पत्ते और गिलोय के पत्ते पीस करके अगर बकरी के दूध में पिलाते हैं तो दोस्तों इसमें प्लेटस जो है दोस्तों प्लेटलेटस वो बढ़ जाती हैं, क्योंकि दोस्तों डेंगू के बुखार में अधिकतर जब मृत्यु होती है तब प्लेटलेटस की कमी के कारण ही होती है। इसलिए दोस्तों अगर इनका आप प्रयोग करते हैं तो बड़ा ही महत्व होता है। दोस्तों साथ ही साथ ये पथरी को दूर करने के लिए भी बहुत अद्भुत मानी गई है। आपको लेना है गोखरू और लेना है मुलैठी, साथ में लेना है आपको कुल्थी और लेना है आपको ये गिलोय। इनको सबको समान भाग ले लें, यानी कि समान मात्रा में ले लें और कूट पीस करके आप चूरन तैयार कर लें मोटा मोटा। फिर आप इसको जब भी प्रयोग करें तब आधे लीटर पानी में दो चम्मच इसके चूर्ण को डाल करके और पकाएं। जब पकते पकते दोस्तों सौ ग्राम से भी कम रह जाए तब उतार करके छान करके सुबह खाली पेट सेवन करते हैं तो बरसों पुरानी पथरी, जिसमें दोस्तों आपको गुर्दे में अधिकतर दर्द होता है, पेट में अचानक दर्द होता है, ऐसे में आपको ये विशेष लाभ देता है। दोस्तों ये मूत्रकृच्छ में बड़ा ही लाभकारी है। पेशाब रुक रुक के आती है, जलन होती है पेशाब में, तब आप दोस्तों ले लें गोखरू और ले लें धनिया के फल और दोस्तों ले लें आप इस गिलोय के पत्ते। इसको लेकर के आप रोज़ाना पीसें और पीस करके आप इसका रस निकालें, उसमें आप माखन मिश्री यानी धागे वाली मिश्री मिला लें और दोस्तों अगर प्रयोग करते हैं तो दो दिन में ही पेशाब की जलन और मूत्रकृच्छ की समस्या में विशेष लाभ होता है। बड़ा ही गुणकारी और बहुत ही लाभकारी पौधा है दोस्तों ये गिलोय, ये अमृता। इसमें बहुत सारे गुण छिपे हैं अमृत के। और दोस्तों इसका बहुत विशेष फ़ायदा है बवासीर में। दोस्तों बवासीर के रोगियों को आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ रोज़ाना खाली पेट आपको नीम के कुछ पत्ते ले लेना और गिलोय की थोड़ी डंठल, पाँच अंगुल डंठल ले लेना और पीस करके आपको इसको एक रस बना लेना।
और उसको बगैर छाने ही अगर आप पी जाते हैं खाली पेट तो बरसों पुरानी बवासीर पाँच दिन में ही ये ख़त्म कर देता है। दोस्तों मस्से में सूजन आ जाती है वो भी ख़त्म करता है, जलन होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। दोस्तों देखिए ये पत्ते ये पत्ते बड़े ही अद्भुत और बहुत ही गुणकारी माने गए हैं। दोस्तों इन पत्तों को में तेल लगा करके अगर फोड़े फुंसी पर बांध लेते हैं तो वे फोड़े फुंसी ठीक हो जाती हैं। दोस्तों साथ ही साथ जिनको चेहरे पर कील मुहासे दाग धब्बे झाइयाँ होती हैं वे आ, आ, उनको मैं बता रहा हूँ, वे ले लें गिलोय के पत्ते, साथ में ले लें हल्दी और थोड़ा सा ले लें आप कटे हुए नींबू का रस पीस करके दोस्तों शाम को सोते समय मलहम सा लेप बना करके छोड़ दें, एक लेयर बना करके सुबह हल्के गुनगुने जल के साथ सेवन करें। बड़ा ही विशेष महत्व होता है दोस्तों और चेहरे की कील मुहासे दूर होकर के चेहरा बेदाग और गोरा नजर आता है। दोस्तों इसके जो फल देख रहे हैं कच्चे और पके, दोस्तों इनके फलों को सेवन करने से ये जिगर और तिल्ली की सूजन को घटा देते हैं। दोस्तों ये जो फल है ना, इनको फल को लाइए और तोड़ करके आप इनके थोड़ा चार चार या पाँच पाँच इनके फलों का सेवन करें। इसमें एक निर्भर सी होती है इनके फलों में, लेकिन महत्व विशेष होता है। दोस्तों जिनको अधिकतर कैंसर का रोग होता है या टीबी की जिनको बीमारी हो जाती है, तो टीबी की बीमारी में जो इन टीबी के कीटाणु होते हैं जो फेफड़ों में चिपक जाते हैं, उनको किल करने के लिए, मारने के लिए और कैंसर के गांठों को घोलने के लिए आप इसका सोरस ज़रूर सेवन करें, विशेष लाभ होगा। धन्यवाद।